Good morning. B.COM first year की COST ACCOUNTING की क्लास नंबर 31 आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। सात चैप्टर इस सब्जेक्ट के हम पढ़ चुके हैं। ओवरहेड तक हमने पढ़ लिया है। मटेरियल, लेबर, ओवरहेड, कॉस्ट के तीनों एलिमेंट्स को हम बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं। आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। अब हम कोस्टिंग के मेथड्स पढ़ेंगे आगे आने वाले कुछ चैप्टर्स के अंदर। ये हमारा चैप्टर नंबर एट है, यूनिट कोस्टिंग, इसको हम शॉर्ट में कहेंगे यूनिट और सिंगल आउटपुट कोस्टिंग मेथड, इकाई लागत विधि, यूनिट कोस्टिंग। मैंने आपको जब COST ACCOUNTING के बेसिक समझाए थे तब मैंने बताया था कि कोस्टिंग मतलब एक मेथड होता है कि किस तरीके से आप अपनी कॉस्ट कैलकुलेट करते हो, किस तरीके से आप अपनी कॉस्ट की सारी कैलकुलेशन वगैरह चीज़ें करेंगे। तो कोस्टिंग का एक मेथड है यूनिट कोस्टिंग। इसी तरह और भी बहुत सारे मेथड्स होते हैं। जॉब कोस्टिंग होता है, batch costing, contract costing, operating costing, उसके अलावा प्रोसेस कोस्टिंग। तो ये सारी चीज़ें हम आगे आने वाले चैप्टर्स के अंदर पढ़ेंगे। आज हम सबसे पहली जिस कोस्टिंग मेथड को पढ़ रहे हैं वो हमारा यूनिट कोस्टिंग मेथड रहेगा। यूनिट मीन्स इकाई और सिंगल कोस्टिंग मेथड इसी का दूसरा नाम है, एकल उत्पादन लागत निर्धारण विधि इसे कहा जाता है हिंदी के अंदर। तो अब हम समझें सबसे पहले कि यूनिट कोस्टिंग होता क्या है और इसकी ज़रूरत क्यों होती है। यूनिट कोस्टिंग नाम से पता चल रहा है कि इकाई लागत मतलब कि एक यूनिट से रिलेटेड कॉस्ट आप फाइंड आउट करते हो। तो बिल्कुल यूनिट कोस्टिंग का यही मतलब होता है कि आप कुल लागत तो ज्ञात करेंगे ही, लेकिन उसके साथ एक वस्तु की एक यूनिट की एक इकाई की कितनी कॉस्ट रही है उसकी कैलकुलेशंस भी आप साथ के साथ करते जाते हैं। तो ऐसे केस में इसकी ज़रूरत क्यों होती है, किस तरीके के बिजनेस में इसको यूज़ किया जा सकता है। तो सबसे पहला कि यूनिट कोस्टिंग मेथड हर कोई नहीं अपना सकता। उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपका बिजनेस उस टाइप का हो कि आप यूनिट कोस्टिंग मेथड को ऑप्ट करें और वो आपके लिए बेनिफिशियल हो। क्योंकि अगर आपका बिजनेस का टाइप अलग है, आप मान लीजिए कोई सर्विसेज वगैरह प्रोवाइड कर रहे हो, तो आपको ऑपरेटिंग कोस्टिंग मेथड पर जाना चाहिए, ना कि यूनिट कोस्टिंग पर। अगर आप गलत कोस्टिंग मेथड अपनाते हैं तो ये आप ही के लिए हानिकारक होगा। तो बेनिफिशियल किन के लिए रहता है और कौन इसे यूज़ करेंगे, तो यूनिट कोस्टिंग मेथड वो लोग अप्लाई करते हैं जिनके यहाँ पर दो चीज़ें पूरी होती है। तो सबसे पहला तो कि आपका प्रोडक्शन लगातार चलता रहता है, उत्पादन निरंतर चलता रहता है, कंटिन्यूसली आपका प्रोडक्शन होता रहता है। ऐसा नहीं कि साल में दो महीने प्रोडक्शन करते हैं फिर वापस आप आठ महीने या दस महीने तक कोई काम करते ही नहीं है, या फिर दो महीने काम किया, तीन महीने ब्रेक लिया, फिर महीना भर काम किया। तो इस तरीके की जहाँ पर प्रोडक्शन चलती है ना, उन बिजनेस के अंदर यूनिट कोस्टिंग मेथड को लेना बिल्कुल भी सही नहीं रहता है। सेकेंड चीज़, ऐसे बिजनेस में जहाँ पर जिन चीज़ों का प्रोडक्शन हो रहा है वो समान हो, यानी एक जैसी चीज़ों का उत्पादन हो रहा हो। जैसे ईंटें बनती है सीमेंट का प्रोडक्शन हो रहा है, तो वहाँ पर क्या होता है कि एक जैसा प्रोडक्शन हो रहा है, ईंटें सब कुछ एक जैसा होगा, सीमेंट तो वो एक ही जैसा बनेगा, तो वहाँ पर आप यूनिट कॉस्टिंग मेथड को ऑप्ट कर सकते हो क्योंकि आपका जो प्रोडक्शन है ना वो सेम है। अब मान लीजिए आप अलग-अलग चीज़ें बना रहे हो, आप उस अलग-अलग तरीके की चीज़ें बना रहे हो, तो ऐसे में आप क्योंकि उन यूनिट्स को एक लेवल पर नहीं ला सकते। फॉर एन एग्जाम्पल अगर हम समझें कि मैं मार्कर भी बनाती हूँ, मैं नॉर्मल पेन भी बनाती हूँ और पेंसिल भी बनाती हूँ, तो ये तीनों प्रोडक्ट्स क्या है, अलग-अलग है। तो जनरल केस में तो हम कहेंगे कि यहाँ पे यूनिट कॉस्टिंग का मेथड फॉलो नहीं किया जा सकता क्योंकि पर यूनिट कॉस्ट इन सबकी क्या होगी है, अलग-अलग होगी, क्योंकि इनके अंदर जो एलिमेंट्स है वो भी अलग-अलग होते हैं। पर अगर किसी पर्टिकुलर रेशियो में इन तीनों को एक समान लाया जा सके, मतलब अगर मैं कह दूं कि दो पेंसिल एक नॉर्मल पेन के बराबर है और दो नॉर्मल पेन एक मार्कर पेन के बराबर है, तो ऐसे केस में क्या हो गया कि वन टू फोर इस तरीके से आपका एक रेशियो बन जाता है कि इस अगर मार्कर पेन को हम एक माने तो इससे डबल हमारे पेन का प्रोडक्शन और उससे चार गुना हमारी पेंसिल का प्रोडक्शन उसी कॉस्ट के अंदर होता है। तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, एक अनुपात या एक रेशियो से अपने सारे प्रोडक्शन को एक लेवल पर लाकर खड़ा कर दिया। तो ऐसे केस में भी आप यूनिट कॉस्टिंग का यूज़ कर सकते हो। लेकिन अब आप क्या बना रहे हैं, आप मार्कर बना रहे हैं, आप फर्नीचर भी बना रहे हैं, आपको इलेक्ट्रिक आइटम्स भी बना रहे हैं, तो आप इनको तो कभी भी एक समान स्तर पे ला ही नहीं पाएंगे। तो ऐसे केस में आपको यूनिट कॉस्टिंग मेथड को ऑप्ट नहीं करना चाहिए। तो दो चीज़ें हैं, फर्स्ट आपका प्रोडक्शन जो है वो निरंतर चलता रहेगा, लगातार जारी रहेगा, और सेकंड कंडीशन आपकी है कि आपकी जो यूनिट्स प्रोड्यूस हो रही है वो लगभग एक जैसी हो या फिर किसी अनुपात पर लाकर उन सबको एक जैसा बनाया जा सके। तो ऐसी अगर कंडीशंस फुलफिल होती है तो अब आप क्या कर सकते हो, यूनिट कॉस्टिंग मेथड को ऑप्ट कर सकते हो। इसके अंदर किया क्या जाएगा, तो इसमें प्रति इकाई लागत ज्ञात की जाती है, पर यूनिट कॉस्ट आपकी कैलकुलेट की जाती है हर एलिमेंट ऑफ कॉस्ट, यानी कि वैसे भी हम निकाल सकते हैं ना, हमने पहले भी तो पढ़ा है कि टोटल कॉस्ट निकाल के यूनिट से डिवाइड कर लो तो वो पर यूनिट कॉस्ट आ गई। लेकिन कॉस्ट शीट यहाँ पर बनेगी। अभी तक हमने क्या पढ़ा है, देखिए स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट बनाना सीखा है। क्या सीखा है हमने, स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट बनाना, जिसमें हम कॉस्ट के सारे एलिमेंट्स को लिखते जाते हैं। अब हम इस चैप्टर के अंदर सीखेंगे कॉस्ट शीट बनाना। तो बेसिक उसकी जो डिटेल्स होती है ना उसमें कोई डिफरेंस नहीं है, वही direct material, direct wages, direct expenses, prime cost, factory overhead, factory cost, office overhead, cost of production, opening closing, selling expenses, सब कुछ बिल्कुल सेम रहेगा। डिफरेंस आएगा कॉलम्स के अंदर। तो स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट में दो कॉलम होते थे, एक डिटेल का होता है और एक अमाउंट का होता है, दैट्स ऑल। कॉस्ट शीट के अंदर एक कॉलम एक्स्ट्रा होगा और वो एक्स्ट्रा कॉलम होगा कॉस्ट पर यूनिट का, यानी कि कॉस्ट शीट के अंदर हर एलिमेंट की कॉस्ट पर यूनिट बताएंगे। आप बताएंगे कि मटेरियल की कॉस्ट पर यूनिट आपकी कितनी लग रही है, लेबर की कॉस्ट पर यूनिट आपकी कितनी लग रही है। तो जब आप इस तरीके से अपना स्टेट, आ, कॉस्ट शीट को प्रिपेयर करते हैं तो ये आपका क्या कहलाता है, यूनिट कॉस्टिंग मेथड कहलाता है, जिसमें कि प्रत्येक लागत के तत्व की प्रति इकाई लागत ज्ञात की जाती है। अब पर यूनिट कॉस्ट आपको पता होता है तो इससे क्या होता है कि कॉस्ट को कंट्रोल करना ईजी हो जाता है, आप कंपेयर भी कर सकते हैं। तो इस चैप्टर में हम सीखेंगे कॉस्ट शीट बनाना। तो unit costing method I think clear है कि हम per unit cost find out करने के लिए इस मेथड को अप्लाई करते हैं ताकि हमारी जितनी यूनिट्स प्रोड्यूस हुई है पर यूनिट हमें कॉस्ट पता चल जाए और हर एक कॉस्ट पता चले, material cost, labour cost, expenses को, सारी कॉस्ट हमें पर यूनिट फाइंड आउट हो जाए। उसके लिए यूनिट कॉस्टिंग मेथड ऑप्ट किया जाता है। दो कंडीशंस है, प्रोडक्शन लगातार होना चाहिए, दूसरा आपकी जो यूनिट्स है वो लगभग समान होनी चाहिए। और इस चैप्टर में अब हम सीखेंगे स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट को कैसे कॉस्ट शीट के अंदर कन्वर्ट किया जाता है उसको। तो बस यही है कि स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट में पर यूनिट कॉस्ट का कॉलम नहीं होता है, जबकि कॉस्ट शीट के अंदर पर यूनिट कॉस्ट का कॉलम भी बनाया जाएगा। तो अब जो आपकी कॉस्ट शीट बनानी है ना, उस कॉस्ट शीट का फॉर्मेट एक बार मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरीके से बनती है। तो कॉस्ट शीट भी हमारी जो है वो तीन तरीके से बनाई जाती है। तीन तरीके की कॉस्ट शीट हो सकती है। सबसे पहली होती है सिंपल कॉस्ट शीट। तो सीखते हैं कि सिंपल कॉस्ट शीट किस तरीके से बनाई जाती है। तो यहाँ पर दो कॉलम हो जाएंगे, अगर ज़्यादा अमाउंट से तो डिटेल के लिए भी एक और कॉलम हम अंदर बना सकते हैं, कॉस्ट पर यूनिट। यहाँ सारी चीज़ें बिल्कुल same, material, labour, expenses direct सारे है ना। यहाँ आ जाती है प्राइम कॉस्ट, इसी तरह फिर फैक्ट्री ओवरहेड, ये आ जाती है हमारी फैक्ट्री कॉस्ट, फिर यहाँ office overhead, cost of production, फिर opening stock, closing stock less होता है, ये production cost of goods sold. इसके बाद हम ऐड करते हैं selling and distribution overhead, then total cost. तो बिल्कुल जो स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट का फॉर्मेट है ना, वही हमारी कॉस्ट शीट का फॉर्मेट है। डिफरेंस सिर्फ है इस एक कॉलम का कि हम यहाँ पर पर यूनिट कॉस्ट भी साथ के साथ कैलकुलेट करते जाते हैं। तो जब स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट में एक कॉलम ऐड कर दिया जाता है कॉस्ट पर यूनिट का, तो वो क्या बन जाती है, कॉस्ट शीट बन जाती है। तो cost sheet, simple cost sheet जो इस तरीके से हम बनाते आ रहे हैं अभी तक स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट, उसी में बस एक कॉलम ऐड करो, ये हमारी सिंपल कॉस्ट शीट रेडी हो जाती है।
इसके बाद सेकंड जो हमारा मेथड होता है कॉस्ट शीट को प्रिपेयर करने का, वो होता है तुलनात्मक लागत सूची। कॉस्ट शीट को हिंदी में हम तुलनात्मक लागत सूची कहते हैं। तो तुलनात्मक लागत सूची का मतलब होता है कंपैरेटिव कॉस्ट शीट। तो इसके अंदर क्या किया जाता है, कंपैरिजन किया जाता है दो दो पर्टिकुलर टाइम पीरियड्स के अंदर। दो टाइम पीरियड्स का मतलब आपने पिछले साल के लिए भी आपके पास कॉस्ट के सारे डेटा अवेलेबल है, इस साल के लिए भी कॉस्ट के सारे डेटा अवेलेबल है, तो आप क्या करो, उन दोनों को कंपेयर करते हुए अपनी कॉस्ट शीट प्रिपेयर करो कि पिछले साल मटेरियल की कॉस्ट कितनी थी, पर यूनिट कॉस्ट कितनी थी मटेरियल, इस साल मटेरियल की कॉस्ट कितनी है, पर यूनिट कॉस्ट कितनी है। तो इस तरीके से आप क्या करते हैं, अपने इस ईयर के लिए और प्रीवियस ईयर के लिए, या फिर जो भी प्रीवियस टाइम पीरियड है, इस मंथ के लिए, प्रीवियस मंथ के लिए, इस वीक के लिए, प्रीवियस वीक के लिए, जो भी हो, तो इस समय के लिए और इससे पिछले वाले समय के लिए जब तुलनात्मक यानी कंपैरिजन करने के लिए आप कॉस्ट शीट प्रिपेयर करते हो तो वो आपकी कंपैरेटिव कॉस्ट शीट बनती है। इसके अंदर क्या किया जाता है, दोनों साइड, ये आपका प्रीवियस ईयर, ये करंट ईयर, पिछले साल के सारे डेटा या पिछले टाइम पीरियड के सारे डेटा इस तरफ लिखे जाएंगे कि पिछले साल टोटल मटेरियल कितना था, पर यूनिट मटेरियल कितना, इस साल टोटल मटेरियल कितना, पर यूनिट मटेरियल कितना। इसी तरह लेबर, ओवरहेड सब के लिए ये सारी चीज़ें करी जाएगी। तो ये हमारी कंपेरेटिव कॉस्ट शीट हो जाएगी। सिंपल कॉस्ट शीट हमने सिंपल पहले पढ़ी, ये हमारी कंपेरेटिव कॉस्ट शीट हो जाएगी। तो जब क्वेश्चन के अंदर बोला जाए कि आपको प्रीवियस ईयर या प्रीवियस मंथ के डेटा भी दे रखे हैं, इस ईयर या इस मंथ के डेटा भी दे रखे हैं, देन प्रीवियस वाले डेटा लेफ्ट साइड में लिखे जाएंगे और करंट वाले राइट हैंड साइड में, और बस इस तरीके से आपकी सेकंड कंपेरेटिव कॉस्ट शीट तैयार हो जाएगी। उसके बाद जो हमारी कॉस्ट शीट बनाने का थर्ड मेथड है ना, वो मेथड हमारा होता है tender cost sheet. Tender cost sheet का मतलब क्या होता है कि आपको किसी पर्टिकुलर टेंडर की प्राइस फाइंड आउट करनी है। टेंडर का मतलब पता होता है ना कि ऐसा काम जो अब होने वाला है उसके लिए हम एक एस्टिमेटेड कॉस्ट फाइंड आउट करते हैं, उसमें अपना एस्टिमेटेड प्रॉफिट ऐड करके एस्टिमेटेड प्राइस बता देते हैं कि ये काम करने के लिए हम आपसे इतना पैसा लेंगे। जैसे गवर्नमेंट अब सड़कें बनवाती है, ब्रिज वगैरह बनवाती है, तो ऐसे केस में वो क्या करती है, टेंडर लेती है कि आप अपना एस्टिमेटेड कॉस्ट हमें बताइए कि आप हमें कितने रुपए में ये वाली सड़क बनाकर दे देंगे। तो हम क्या करते हैं, मतलब जो कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं वो क्या करते हैं, गवर्नमेंट को टेंडर बनाकर देते हैं कि हमारी इतनी इतनी कॉस्ट लगने की पॉसिबिलिटी है, उस पर इतना हमारा प्रॉफिट और हम आपको इतने में आपका काम करके कंप्लीट दे देंगे। तो वो होता है टेंडर प्राइस कैलकुलेट करना। तो टेंडर कॉस्ट शीट में क्या होता है, बिल्कुल ये जैसा सिंपल कॉस्ट शीट का फॉर्मेट था ना, एज इट इज़ वही फॉर्मेट है, बस यहाँ पे डिफरेंस क्या रहेगा, ऐड हो जाएगा यहाँ पे एस्टिमेटेड प्रॉफिट और यहाँ क्या आ जाएगी, सेल्स की जगह क्या आ जाएगी, टेंडर प्राइस।
That's all, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। नॉर्मल कॉस्ट शीट के अंदर भी प्रॉफिट ऐड करके सेल्स आ सकती है और टेंडर कॉस्ट शीट के अंदर जो फाइनल अमाउंट आती है जिसको हम जनरली सेल्स कहते हैं उसे क्या कहा जाएगा, टेंडर प्राइस कहा जाएगा। बाकी कोई भी डिफरेंस नहीं है आपकी नॉर्मल सिंपल कॉस्ट शीट के अंदर और टेंडर कॉस्ट शीट के अंदर। क्लियर? तीन तरीके की cost sheet, simple, comparative and tender cost sheet. Simple cost sheet जैसा हम अभी तक स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट बनाते आए हैं उसमें सिर्फ एक कॉलम और ऐड कर दिया, और कंपेरेटिव कॉस्ट शीट इधर दो कॉलम और बनेंगे प्रीवियस टाइम पीरियड के लिए, और टेंडर कॉस्ट शीट बिल्कुल सिंपल कॉस्ट शीट की तरह ही होगी, लेकिन यहाँ पर जो फाइनल आंसर आता है वो क्या होता है, टेंडर प्राइस होता है, ना कि सेलिंग प्राइस। तो इस तरीके से ये तीन मेथड्स हमारे हैं कॉस्ट शीट प्रिपेयर करने के। अब जब हम इस चैप्टर को आगे पढ़ेंगे, जब हम कॉस्ट शीट बनाएंगे तो इसके अंदर कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स आएंगे, उन पॉइंट्स को अब हम डिस्कस करते हैं एक-एक करके। जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो वहाँ पर ये छोटे-छोटे पॉइंट्स बहुत यूज़ आएंगे। तो सबसे पहला पॉइंट आपका आता है एब्जॉर्प्शन ऑफ ओवरहेड। आपको क्या करना है, अपने ऊपरी व्ययों का अब एब्जॉर्प्शन करना है, अवशोषण करना है। तो ऐसे केस में अभी हमने पिछले चैप्टर के अंदर पढ़ा था ना, चैप्टर नंबर 7 पूरा हमारा ये था एब्जॉर्प्शन ऑफ ओवरहेड का। तो वहाँ पर हमने मेथड्स पढ़े, डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स जिनसे कि एब्जॉर्प्शन किया जा सकता है। तो क्वेश्चन के अंदर क्या होता है कि आपको ज़रूरी नहीं है कि सारे ओवरहेड्स की सीधी सीधी अमाउंट दे दे, आपको बोल सकते हैं कि आपको ओवरहेड्स एब्जॉर्ब करने, तो एब्जॉर्ब किस रेट पर करने हैं, जनरली 90% केसेस में आपको रेट भी दे रखी होगी कि आपको फैक्ट्री ओवरहेड लेबर का इतना परसेंट लेना है, ऑफिस ओवरहेड फैक्ट्री कॉस्ट का या लेबर का इतना परसेंट लेना है, वॉट एवर। तो आपको जो भी रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन दे रखी होगी उसके हिसाब से हम क्या कर लेंगे, अपने ओवरहेड्स का एब्जॉर्प्शन कर लेंगे, अवशोषण हो जाएगा। तो सिंपल सी चीज़ है। कभी-कभी हमें रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन निकालने के लिए भी बोल देंगे कि प्रीवियस ईयर के ये डेटा है, इनसे आप rate of absorption find out कीजिए और उसके बेसिस पे आप अपनी कॉस्ट शीट बनाइए। तो हमने पिछले चैप्टर के अंदर भी ये किया ही था कि पिछले, जैसे कि हमने मशीन आवर रेट फाइंड आउट करी थी, कहीं पे एक स्टेटमेंट बनाया, उससे मशीन आवर रेट फाइंड आउट हुई और उसके बेसिस पे हमने अपनी फैक्ट्री कॉस्ट फाइंड आउट करी। तो जैसा भी क्वेश्चन की लैंग्वेज होगी उसके अकॉर्डिंग हम काम करेंगे। ओवरहेड्स का एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम केसेस में तो लेबर पर ही किया जाता है कि लेबर का एक फिक्स्ड परसेंटेज आपके फैक्ट्री कॉस्ट या फिर इस तरीके की चीज़ें हो जाती है। तो वहाँ तक जहाँ भी आपको जिस भी लैंग्वेज में क्वेश्चन में ओवरहेड्स का एब्जॉर्प्शन करने के लिए बोला जाएगा उस मेथड से हम अपना एब्जॉर्प्शन ऑफ ओवरहेड्स करेंगे। तो ये तो बहुत सिंपल सी चीज़ है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक हमारा आता है कि अगर कोई वर्क इन प्रोग्रेस आपके बुक्स के अंदर गिवन हो, वर्क इन प्रोग्रेस का मतलब क्या होता है, ऐसा काम या फिर ऐसे यूनिट्स, ऐसा स्टॉक आपका जो कि रॉ मटेरियल तो नहीं है, आपने उसको क्या कर दिया, फैक्ट्री के अंदर इनपुट उसका कर दिया है, उस पर प्रोसेसिंग स्टार्ट हो गई, लेकिन जिस डेट पर आप अपनी कॉस्ट शीट प्रिपेयर कर रहे हो ना, उस डेट पर वो मटेरियल आपका पूरा बनकर तैयार नहीं हुआ, यानी कि फिनिश स्टॉक भी नहीं बना है। दैट मीन्स ना तो वो रॉ मटेरियल है ना तो वो आपका फिनिश स्टॉक है, तो उसको क्या कहा जाता है, वर्क इन प्रोग्रेस कहा जाता है। हिंदी में इसको कहते हैं अर्धनिर्मित माल, यानी कि जो ना तो कच्चा माल है ना ही निर्मित माल है, तो इसे क्या कहा जाएगा, अर्धनिर्मित माल कहा जाएगा, वर्क इन प्रोग्रेस। तो अगर वर्क इन प्रोग्रेस की इंफॉर्मेशन आपको गिवन है तो क्या किया जाएगा, तो देखिए सबसे पहली चीज़ कि वर्क इन प्रोग्रेस से रिलेटेड कंडीशंस क्या-क्या हो सकती है। तो हो सकता है आपके गुड्स जो है वो फैक्ट्री में ही है अभी तक, यानी कि उस पर फैक्ट्री ओवरहेड चार्ज करना भी अभी तक बाकी है, मीन्स प्राइम कॉस्ट तक की चीज़ें उस पर चार्ज हो गई है, यानी कि direct material, direct labour, direct expenses. तो मैम हमें कैसे पता चलेगा कि गुड्स पर अभी तक फैक्ट्री को चार्ज करना बाकी है या हो चुका है? तो क्वेश्चन की लैंग्वेज कैसे होगी कि work in progress, opening closing stock दोनों हो सकते हैं। बिल्कुल जैसे नॉर्मल स्टॉक का ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक होता है, रॉ मटेरियल का ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक होता है, वैसे वर्क इन प्रोग्रेस भी क्या है, एक स्टॉक ही तो है हमारा, गुड्स ही तो है जो कि अभी तक पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट बन के तैयार नहीं हुए हैं। तो वर्क इन प्रोग्रेस का ओपनिंग स्टॉक भी हो सकता है, क्लोजिंग स्टॉक भी हो सकता है। तो ओपनिंग स्टॉक को ऐड करते हैं और क्लोजिंग स्टॉक को लेस करते हैं, ये तो हमें पता है, और वर्क इन प्रोग्रेस के साथ भी यही होगा। लेकिन कहाँ ऐड करना है कहाँ लेस करना है, ये चीज़ें ध्यान देनी है। तो अगर हमें क्वेश्चन बोल दे कि वर्क इन प्रोग्रेस को प्राइम कॉस्ट पर उसका वैल्यूएशन करा जाता है, तो जैसे ही आपने प्राइम कॉस्ट निकाली उसके बाद opening stock of W I P add कर दो, closing stock of W I P less कर दो। नहीं, आपको बोला गया कि वर्क इन प्रोग्रेस का फैक्ट्री कॉस्ट पर वैल्यूएशन किया जाता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, फैक्ट्री कॉस्ट फाइंड आउट करी, फिर डब्ल्यू आई पी का ओपनिंग बैलेंस ऐड कर दो, क्लोजिंग बैलेंस लेस कर दो। तो वर्क इन प्रोग्रेस क्या होता है, क्लियर है चीज़ क्या होती है, ऐसी यूनिट्स, ऐसा स्टॉक जो कि ना तो रॉ मटेरियल है ना तो वो फिनिश स्टॉक में कन्वर्ट हो पाया है, जिस डेट पर आपको शीट बना रहे हैं उस डेट पर वो गुड्स वर्क इन प्रोग्रेस है, मतलब कि अर्धनिर्मित है, अभी तक पूरी तरह से तैयार नहीं हुए हैं। तो उनकी जो कॉस्ट होती है प्राइम कॉस्ट पर वैल्यूड है, तो प्राइम कॉस्ट के बाद उसका एडजस्टमेंट करो, अगर वो फैक्ट्री कॉस्ट पर वैल्यूड है तो फैक्ट्री कॉस्ट के साथ उसका एडजस्टमेंट करो। तो इस तरीके से हम अपनी वर्क इन प्रोग्रेस या फिर डब्ल्यू आई पी का वैल्यूएशन कर सकते हैं। इसके बाद आता है कि नॉर्मल अगर ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक दे रखे हो तो, तो नॉर्मल ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक तो हमारे स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट के अंदर आते ही है, किस जगह पर, तो वो हमारे आते हैं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बाद ऐड होते हैं ओपनिंग स्टॉक, और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बाद ही आपका closing stock of finished goods less होता है। इसी तरह रॉ मटेरियल का ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक हो तो, तो वो तो डायरेक्ट मटेरियल कंज्यूम निकालते टाइम पे करते हैं। याद है ना ये सारी चीज़ें कॉस्ट शीट पर आपने जब स्टार्टिंग में चैप्टर नंबर टू के अंदर स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट पढ़ा था तब सिखाई थी मैंने सब कुछ। Opening closing stock of raw material, raw material consumed के अंदर कैलकुलेशन करने के लिए काम आता है। उसके बाद Closing stock of finished goods और opening stock of finished goods, ये हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बाद एडलेस होते हैं। और अब हमने एक नया चीज़ पढ़ा है, वो है वर्क इन प्रोग्रेस का ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक। तो वो जैसे क्वेश्चन की लैंग्वेज होगी, अगर प्राइम कॉस्ट बोला जाएगा तो प्राइम कॉस्ट पर, और अगर आपको फैक्ट्री कॉस्ट पर बोला जाएगा तो फैक्ट्री कॉस्ट पर किया जाएगा। अब इसके बाद दो चीज़ें और आती हैं, ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट। तो ये चीज़ें तो पढ़ी हुई है ना हमने, जब फाइनल अकाउंट्स बनाना सीखा था तब हमने ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट के बारे में तो पढ़ा है। ट्रेडिंग अकाउंट जो प्रॉफिट शो करता है वो ग्रॉस प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट एंड लॉस से जो प्रॉफिट शो होता है वो हमारा नेट प्रॉफिट होता है। तो ये तो थी फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बातें, वित्तीय लेखांकन जब हम करते थे। लेकिन हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं COST ACCOUNTING. तो COST ACCOUNTING के अंदर what is gross profit and what is the net profit. तो इसका मतलब अब हम समझते हैं कि ग्रॉस प्रॉफिट किसे कहा जाता है और नेट प्रॉफिट किसे कहा जाता है। तो ग्रॉस प्रॉफिट का हमारा फॉर्मूला होता है sales minus production cost of goods sold. क्या किया, सेल्स जो आपकी टोटल रेवेन्यू होती है, इनकम होती है, उसमें से माइनस कर दी production cost of goods sold. Production cost of goods sold का मतलब क्या होता है, फैक्ट्री कॉस्ट में ऑफिस ओवरहेड जोड़े, ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक का एडजस्टमेंट किया, उसके बाद जो आती है वही होती है ना हमारी production cost of goods sold. इसके बाद तो सिर्फ सेलिंग एक्सपेंसेस ऐड कर देते हैं तो हमारे पास टोटल कॉस्ट आ जाती है। तो हमें सेलिंग एक्सपेंसेस से जस्ट पहले वाली जो कॉस्ट है उसको सेल्स में से हटाना है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ग्रॉस प्रॉफिट। और इसी तरह नेट प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो gross profit minus selling and distribution overheads. Clear? इसको क्या कहा जाएगा, हमारा नेट प्रॉफिट कहा जाएगा। चीज़ें क्लियर हुई? तो जो हमारी कॉस्ट शीट के अंदर जो हमारा प्रॉफिट कैलकुलेट होता है स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट के अंदर, वो तो हमारा नेट प्रॉफिट होता है। दूसरा फॉर्मूला ग्रॉस प्रॉफिट का क्या हो जाएगा, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड को ऐड कर दूं नेट प्रॉफिट के अंदर तो भी आपका ग्रॉस प्रॉफिट आ जाता है। तो वो तो उल्टा सीधा हम कर सकते हैं फॉर्मूला को, लेकिन यहाँ पर समझना कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग के ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट और COST ACCOUNTING के ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट के अंदर डिफरेंस होता है। वहाँ तो प्रॉफिट इज पर ट्रेडिंग अकाउंट वो हमारा gross profit and profit is per profit and loss account that is net profit. But यहाँ डिफरेंट है, क्या है, तो gross profit is equals to sales minus production cost of goods sold और net profit is equals to goods gross profit minus selling and distribution expenses या ओवरहेड्स। तो ये हमारा एक छोटा सा टॉपिक था। अगर आपको क्वेश्चन के अंदर दे दिया जाए कि ये इन्फॉर्मेशन है, इससे आपको ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट फाइंड आउट करना है, तो हमें ये फॉर्मूला याद रखना है, यही हमारे काम आएंगे चैप्टर के अंदर। फाइनेंशियल अकाउंटिंग वाले ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट को अभी के लिए भूल जाइए, हम COST ACCOUNTING पढ़ रहे हैं, तो ये दो नए फॉर्मूला आप लोग याद कर लीजिए ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट के लिए।
अब इसके बाद अभी मैंने बताया था कि क्लोजिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक को हम लिखते हैं, opening stock of finished goods, closing stock of finished goods. जब हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन लिखी जाती है उसके बाद ओपनिंग स्टॉक ऐड होता है, क्लोजिंग स्टॉक लेस होता है, सिंपल। लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन के अंदर क्या होगा कि हमें बोलेंगे closing stock 5000 units, that's all. क्या कह दिया, क्लोजिंग स्टॉक 5000 यूनिट्स का है। अब हम जब अपनी कॉस्ट शीट बना रहे हैं तो उसमें हम यूनिट्स लिखते हैं क्या? हमें तो अमाउंट चाहिए, वैल्यू चाहिए, कॉस्ट चाहिए कि ये क्लोजिंग स्टॉक की अमाउंट कितनी है, वैल्यू कितनी है, रुपीस में ये क्लोजिंग स्टॉक है कितना। तो अब जब क्लोजिंग स्टॉक की केवल यूनिट्स गिवन होगी क्वेश्चन के अंदर, तो अब हम इसको अमाउंट कैसे पता करेंगे? तो क्लोजिंग स्टॉक की अमाउंट, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पर किया जाएगा, जब तक कि कुछ अदरवाइज क्वेश्चन के अंदर ना बोल दिया जाए। क्वेश्चन ने बोल दिया कि प्राइम कॉस्ट पर वैल्यूएशन करना है, तब तो पर यूनिट प्राइम कॉस्ट हमारी मान लो कि पाँच रुपये आ रही है। जैसे हमारा स्टेटमेंट चलता रहेगा ना, स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट शुरुआत से, यहाँ हमारी प्राइम कॉस्ट आ रही है, फिर उसमें फैक्ट्री ओवरहेड एड हो रहे हैं, फिर ये फैक्ट्री कॉस्ट आती है, फिर यहाँ ऑफिस ओवरहेड एड होते हैं, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आती है, फिर फाइनली हम यहाँ ऐड करते हैं अपना ओपनिंग स्टॉक और यहाँ से लेस करते हैं क्लोजिंग स्टॉक। तो अब मान लीजिए प्राइम कॉस्ट पर यूनिट बारह रुपये आ रही है, फैक्ट्री कॉस्ट पंद्रह हो गई, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बीस हो गई पर यूनिट। अब हमें अपने क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन करना है, यूनिट्स तो हमें पता है पाँच हज़ार, तो हमें क्वेश्चन के अंदर कुछ भी नहीं बोला गया, जस्ट यूनिट्स गिवन है, तो हम उन पाँच हज़ार को इस बीस रुपये पर वैल्यूएशन करेंगे क्योंकि ये हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है। तो in absence of any information हमें क्या करना है, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पर करना है। लेकिन क्वेश्चन ने बोल दिया कि क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन तो प्राइम कॉस्ट पर किया जाता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पाँच हज़ार यूनिट्स बारह रुपये की रेट पर यहाँ लिख दो अमाउंट साठ हज़ार रुपये। क्लियर? तो अगर आपको क्लोजिंग स्टॉक के सिर्फ यूनिट्स दे रखे, अमाउंट नहीं है, तो भी घबराने वाली कोई बात नहीं है। हमें पता है कि हमें किस तरीके से सॉल्व करना है। अगर कोई अदर इन्फॉर्मेशन है तो उसके हिसाब से करेंगे, अदरवाइज क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन हमेशा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पर ही किया जाएगा किसी भी केस में। ओके, इसके बाद एक छोटी सी चीज़ है सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड। हमने पढ़ा है सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड किसे कहते हैं, जो कि विक्रय को बढ़ाने के लिए, सेल्स को बढ़ाने के लिए, सेल्स को प्रमोट करने के लिए किए जाते हैं। तो selling and distribution overhead question के अंदर आपको कभी-कभी दिए होंगे, selling and distribution overhead is equals to rupees five per unit. अब क्या हुआ, आपको क्वेश्चन के अंदर इंफॉर्मेशन गिवन है, production ten thousand units, opening stock two thousand units, Closing stock 3000 units. तो अब ऐसे केस में आपको जो आपकी selling and distribution overhead per unit दे रखा है पाँच रुपये, वो किस पर चार्ज करना है? तो हम क्या सोचेंगे कि हमने तो दस हज़ार यूनिट्स बनाई है तो दस हज़ार यूनिट्स पर चार्ज कर दो, क्योंकि आपकी cost of production, office cost, factory cost जो भी होती है वो सब कुछ उन्हीं पर चार्ज होता है जो यूनिट्स आपने इस साल बनाई है। हम तो इस टाइम पीरियड के लिए बना रहे हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना, selling and distribution overhead सिर्फ सेलिंग यूनिट्स पर ही चार्ज होगी, उन यूनिट्स पर चार्ज होती है ये कॉस्ट जो कि वास्तव में इस टाइम पीरियड के अंदर सेल आउट हो रही है। तो यहाँ से हम क्या निकालेंगे, सेल्स निकालेंगे। सेल्स कैसे निकलती है, तो ओपनिंग स्टॉक प्लस प्रोडक्शन। तो आपके पास इतनी यूनिट्स थी बेचने के लिए, लेकिन उसमें से तीन हज़ार यूनिट्स तो अभी भी आपके पास है, तो रिमेनिंग नाइन थाउजेंड यूनिट्स ही आपने क्या की है, सेल आउट की है। तो आपके जो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड है रुपीज़ फाइव पर यूनिट, वो सिर्फ और सिर्फ नाइन थाउजेंड यूनिट्स पर ही चार्ज होंगे। इस चीज़ को हमेशा दिमाग में रखना, selling and distribution overhead सिर्फ उन्हीं यूनिट्स पर चार्ज किए जाएंगे जो कि वास्तव में बेची जा चुकी है। क्वेश्चन के अंदर सेल्स दे रखी है यूनिट्स में तो बहुत अच्छी बात है, डायरेक्टली कर लो, नहीं दे रखी है तो इस फॉर्मूला से सेल्स निकालो, आपके पास यूनिट्स आ जाएगी सेल्स, और उसके हिसाब से आपको selling and distribution overhead charge करना है। कभी भी प्रोडक्शन वाले यूनिट्स पर selling and distribution overhead charge नहीं होंगे, लेकिन हाँ फैक्ट्री ओवरहेड बिल्कुल दस हज़ार यूनिट्स पर लगेंगे, ऑफिस ओवरहेड बिल्कुल दस हज़ार यूनिट्स पर लगेंगे। सिर्फ selling and distribution overhead उन्हीं यूनिट्स पर चार्ज होंगे जो कि आपकी वास्तव में सेल आउट हो चुकी हो। ओके, तो ये हमारा चैप्टर नंबर एट जो है इसकी थियरी लगभग ख़त्म होती है। एक टॉपिक और बच रहा है इसके अंदर, बस स्क्रैप का, रद्दी या अवशेष, स्क्रैप या वेस्टेज जिसे हम इंग्लिश के अंदर कहते हैं। तो हमने पढ़ा हुआ है कि स्क्रैप को अगर सेल आउट करते हैं तो उससे जो इनकम होती है उसको हम अपने स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट के अंदर भी क्या कर रहे थे, लेस कर रहे थे। तो यहाँ भी दो वही चीज़ें हैं, स्क्रैप अगर रॉ मटेरियल का है तो जब आप रॉ मटेरियल कंज्यूम निकालते हो वहाँ पर आप उसको लेस कर दोगे, लेस कर देंगे स्क्रैप ऑफ रॉ मटेरियल, उससे जो इनकम हुई है, क्योंकि कॉस्ट शीट के अंदर हम क्या लिख रहे हैं, सारे खर्चे लिख रहे हैं, तो अगर कोई इनकम है जो उससे रिलेटेड है तो उसको लेस करेंगे ताकि हमारी कॉस्ट क्या हो जाए, कम हो जाए। सेकेंड चीज़, अगर ये आपका स्क्रैप नॉर्मल है तो फिर इसको क्या किया जाता है, फैक्ट्री ओवरहेड के अंदर चार्ज किया जाता है। मतलब नॉर्मल आपके यूनिट्स का लॉस बताया गया है जो कि स्क्रैप आपका रॉ मटेरियल का नहीं है, अदर मटेरियल का लॉस है, स्क्रैप है या फिर स्क्रैप ड्यूरिंग प्रोडक्शन है, तो फिर ऐसे केस में उसको हम फैक्ट्री ओवरहेड के साथ क्या करते हैं, लेस कर देते हैं। फैक्ट्री कॉस्ट निकाली, उसके बाद माइनस कर देते हैं सेल ऑफ स्क्रैप, उससे जितनी इनकम हो रही है। तो इस तरीके से स्क्रैप का लेखांकन भी किया जाएगा। तो यहाँ पर यही चीज़ है कि आपको अगर स्क्रैप दे रखी हो तो आप उसे कॉस्ट शीट के अंदर कैसे लिखते हैं। इसके अलावा कोई एबनॉर्मल रीज़न से अगर स्क्रैप हुआ है, लॉस हुआ है, वेस्टेज हुआ है, तो वो हमारे कॉस्ट शीट के अंदर आएगा ही नहीं, वो तो कहाँ जाएगा, सीधा costing profit and loss account के अंदर। तो इस चैप्टर की थियरी लगभग यहाँ हमारी ख़त्म होती है। कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स होंगे, उनको हम आगे पढ़ेंगे। कॉस्ट शीट बनाना अभी तक हमने सीखा है इस चैप्टर के अंदर, उसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस अब हम सॉल्व करेंगे, उसके बाद थोड़ी थियोरी और पढ़ेंगे हम इस चैप्टर की और फिर आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जैसे प्रोडक्शन अकाउंट्स बनाना और ये सारी चीज़ें अभी तक हमने नहीं पढ़ी है, तो प्रोडक्शन अकाउंट और ये सब कुछ बनाना हम कुछ क्वेश्चन करने के बाद करेंगे, ताकि तब तक आपकी कॉस्ट शीट से रिलेटेड सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाए, सारे डाउट्स आपके सॉल्व हो जाए। तो अब नेक्स्ट क्लास से हम अभी तक हमने जो पढ़ा है उसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चन इस चैप्टर नंबर 8 के सॉल्व करेंगे। तब तक इस चैप्टर को वापस थियरी को पढ़िए, बुक के अंदर जो थियरी दे रखी है उसको भी पढ़िए। Okay, thank you.